जैसे कि आपको विदित है पूरु में हमने जो सेशन लिया था उसमें हमने बात कि थी अनन्त लंबाई के एक समान आवेशित सीधे तार के निकट विद्दु छेतर की तीवरता कितने होगी गौस का प्रमे को प्रियोग करते हुए हमने अनन्त लंबाई के आवेशित सीधे तार के निकट विद्दु छेतर की तीवरता ग्याद की थी और विद्दु छेतर की तीवरता का मान ए बराबर लैमडा अपॉन टू पाई अपसाले नौट आर आया था ठीक है जहाँ पर हमने आपको यह बताया था कि रेखिया आवेश के कारण विद्दु छेतर की तीवरता रेखिया आवेश से बिंदु आर दूरी के विद्दु कर्मान पाती होती है और इसकी जो दिशा होती है वो रेखिया आवेश के लंबवत बाहर की ओर होती है आज हम बात करेंगे अनंत बिस्तार की समतल आवेशित अचालक चादर के निकट विद्दु छेतर की तीवरता यानि intensity of electric field near an infinite plane charge non-conducting seat अब हम यहाँ पर मान लेते हैं कि हमारे पास मान लीजिये कोई आवेश क्यू किसी प्रिस्ट के छेतरफल पर सम्मान रूप से पित्रित है तो उस प्रिस्ट के प्रती एकांग छेतरफल पर बिद्दमान आवेश को प्रिस्ट आवेश घनत जिसे सिग्मा से यहाँ पर प्रतसित करते हैं उसे मानने पर हमारे पास जो प्रिस्ट घनत होगा वो क्या होगा सिग्मा बराबर क्यू बटे ए अब हम मान लेते हैं कि एक अनंत बिस्तार का एक धन आफशित अचालक समतल सीट एक तल पर आवेश का प्रिष्ट घनत तो सिग्मा है तो यहाँ पर इस सीट पर जो आवेश एक समतल चादर पर समान रूप से वित्रित है उसको हम यहाँ पर ऐसा मान लेते हैं कि एक बिंदू P यहाँ पर ले लेते हैं और कि मान लिजे यह P बिंदू आर दूरी जो है चालक से आर दूरी पर है तो यहाँ पर हमें ग्याद करना है कि बिद्दुछेतर की तिबृता इस सीट के कारण कितनी होगी तो अनन्द बिस्तार की जो ये धनाविसित अचालक चादर है इससे आर दूरी पर जो बिंदु पी है वहाँ पर बिदुद छेतर की तीवरता कितनी होगी उसके लिए हम यहाँ पर मान लेते हैं कि इस सीट के आसपास एक गौशन प्रिस्ट है जो सिलेंड्रिकल दिखती है बेलन आकार की दिखती है जिसके समतल सिरे के चादर के सामानतर है और बिंदु पी तथा पी डैस से होकर गुजर रहे हैं तो यहाँ पर मान लेते हैं कि मान लिजिए यहाँ पर बेलन के सिरे का छेतर फल ए है अब क्योंकि जो ये सीट हमने यहाँ पर ली है इसका विस्ता अनन्त है अतहे चादर की समीप दोनों बिंदूओं पर बिद्दू छेतर ई का जो परिणाम होगा वो बराबर होगा यानि यदि चादर धनावेशित है तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो बिद्दू छेतर होगा वो गौशियन जो सर्फेस यहाँ पर हमारी बनी है उस के दोनों सिरों से होकर गुजरने वाला जो फ्लक्स होगा वो विद्दूत फ्लक्स कितना होगा फाई बराबर इंट्रिगल ओफ एडी ए एक साइड में प्लस दूसरी साइड में इंट्रिगल ओफ एडी ए क्योंकि दोनों तरफ समान है तो दोनों तरफ अगर यह समान है तो यहाँ पर अगर हम कहलें DA एक समतल के सिरों का छेतरफल वैक्टर है तो यह E.DA बराबर E.DA और दोनों तरफ यह अगर जोड देंगे तो E.A. प्लस E.A. बराबर 2.E.A. हो जाएगा यानि गौसी या बेलन के बक्रिय प्रिस्ट से होकर गुजरने वाला जो वैदुद्ध फ्लक्स है उसको सुन्य माल लेंगे और क्योंकि इस प्रिस्ट पर सभी जगए E और DA परस पर लंब होता है इसलिए जो सिर्फ हमारे पास फ्लक्स बचेगा वो क्या होगा 5 बराबर 2.E.A. अब हम यह भी जानते हैं गौस्ट के परमें से कि जो विदुद्ध फ्लक्स होता है वो किसके बराबर होता है टोटल चार्ज इन्क्लोज इन्द सर्फिस डिवाड़े बाइपसलन नॉट यहां पर जो आवेस है वो गौस्ट सर्फिस पे इन्क्लोजड टोटल आवेस है तो यहां पर हम इस मान को यूज़ करेंगे और हमने सूरू में यह भी देखा कि जो क्यों है वो किसके बराबर होता है सिग्मा एके यहां पर क्यों और फाई का मान हम एक साथ यहां पर अगर यूज़ करेंगे यहां पर अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो फाई बराबर हो गया सिग्मा ए बटे अपसलन नॉट और अभी हमने उपर याद किया था कि जो यह यहाँ पर flux होगा, बैदुत flux होगा, जो बेलन के सिरों से होकर जाने वाला flux होगा, वो 2EA के बराबर होगा, तो यहाँ पर हम 5 कमान रख लेते हैं, तो वो क्या हो जाएगा, 2EA बराबर सिगमा A upon epsilon not, तो यहाँ से हमारा A से A कैंसल हो जाएगा, और E बराबर हो गया कितना, सिगमा upon 2 epsilon not, तो इसका आर्थ यह हुआ, कि चादर के निकट सभी बिंदुओं पर बिद्दू छेतर की तीवरता समान होती है, इस बात को आप ध्यान देंगे, कि यहाँ पर इसपस्ट है, कि धना अविसित चालक जो चादर की प्लेट हमने ली है, उसके समीप किसी भी बि इस जैसे हमने यहाँ पे लिया है, उस चादर की लंबवत तथा चादर से दूर, जो अवे फ्रॉम दा सीट है, वहाँ पर जो हमने छेतर निकाला, वो कितना आया, इसको मैंसा भी कह सकता है, कि यह तो हमने चादर पॉजिटिव चार्ज ली थी, अगर यह नेगेटिव च लंबवत तथा कहां होगी, चादर की और होगी, यानि टूर्ड्स दप्लेट यानि इनसाइड होगी, आउटवर्ड प्लस होने पर होती है, और माइनस इनवर्ड होने पर होती है, तो यहाँ पर हमें यह पता चलिया, इस फॉर्मुले से भी यहाँ पर हमें पता चलता है, कि जो बैदुद छेतर की तीबरता है वो किसी भी चालक के लिए E बरावर सिग्मा अपॉन टू अपॉन अपसलन नौट के बरावर होती है इसी प्रकार से अब हम एक नया अप्लीकेशन यूज करेंगे कि किसी आवेसित चालक के ठीक बाहर बैदुचेतर की तीबरता कितनी होती है यानि हम यहाँ पर ग्याद करेंगे कि किसी जो हमारे पास चार्ज कंड़क्टर है उसके बाहर कितनी बैदो छेतर की तीवरता होगी तो यहाँ पर माल लेते हैं कि हमारे पास एक अनंत बिस्तार की एक कोई मोटी एक धनावे से समतल चालक प्लेट है और यहाँ जो समतल चालक प्लेट है इसको हम यहाँ पर निर्वात में रख लेते हैं यानि जहाँ पर हम अपसलन नौट के अमाल लेते हैं वहाँ की जो बैदुत पर्मिटिविटी है वहाँ पर प्लेट को दिया गया जो संपूर्ण आवेस यहाँ पर है उसके दोनों प्रिष्टों पर यानि उसकी दोनों प्रिष्टों पर प्रिष्ट एक और प्रिष्टों पर एक समान रूप से आवेसित अगर बितृत किया जाए तो प्लेट के भीतर बैदुचेत्र सुन्य होगा जबकि प्लेट के बाहारी प्रिष्टों पर बैदु छेत्र का मान जो हम ग्याद करेंगे वो कितना होगा बैदु छेत्र के प्लेटों के प्रिष्टों के लंबोत अगर हम उसे ग्याद करें और हम यहाँ पर जैसे कि हमने पीछे भी माना था यहाँ पर आवेस घनतों मान ले सिग्मा ठीक है तो हम यहाँ पर ग्याद करेंगे कि कितना बेद्दु छेतर की तीबरता यहाँ पर आएगी आवेस चालक के ठीक बाहर तो जैसे कि हमें चितर में दिख रहा है हम कह रहे हैं कि प्लेट के भीतर चार्ज नहीं है बहार जो है चार्ज की वज़े से हमें बिद्धु छेतर निकालना है तो यहां पर इसकी दो सतय हो गए दो समतल प्रिष्ट हो गए एक और दो और इनकी वज़े से दोनों प्रिष्टों की वज़े से बिंदु पी पर हम क्य निकलेंगे छेतर की ती बृता तो जैसे कि हमने पीछे भी सूतर निकाला था एक प्रिष्ट की वज़े से जो हमारा बिद्दु छेतर की ती बृता आई थी वो क्या आई थी यह बराबर सिग्मा अपॉन टू अपसेलन नॉट यहनी पीछे का जो हमारा फॉर्मूला हमने न उतर निकला था कि बिद्दु छेतर की ती बृता जो सीट है उसके बाहर कितना होता है वो आया था ए बराबर सिग्मा अपॉन टू अपसेलन नॉट वही चीज यहां पर है बिलकुल वैसे कि वैसे हम यहां पर सीधा सीधा लिख सकते हैं कि बिन्दु पी पर यहनी चादर की वज़े से एक सिरे पर जो बिद्दु छेतर का मान E1 है उसका मान हो गया सिग्मा अपॉन टू अपसेलन नॉट इसी तरह से जो दूसरे सिरे की वज़े से यहनी बिन्दु पी पर चादर की दूसरे सिरे की वज़े से जो बिद्दु छेतर अगर E2 मान लें तो उसका मा सिग्मा अपन टू अपसेलन नौ चुकि एवन और एटू एक ही दिशा में हैं बाहर की ओर है तो बिंदु पी पर दोनों चादरों के कारण यानि दोनों साइट के कारण बिंदु छेत्र की जो तीब्रता होगी वह हो जाएगी एवराबर एवन प्लस एटू तो यहां पर ए ए बराबर एवन प्लस एटू कमान जो रखेंगे तो हमारे पास यह हो गया सॉल्व करके ए बराबर एवन प्लस एटू एवन कमान सिग्मा अपन टू अपसेलन नौ और एटू कमान सिग्मा अपन टू अपसेलन नौ तो यह हाफ आफ मान है तो यह फुल हो जाएगा तो य यानि आवेशित चालक के कारण बिद्दू छेतर की तीबरता यहाँ पर हो गई ए बराबर सिगमा अपॉन अपसलन नॉट अतह धन आवेशित जो चालक प्लेट है इसके निकट जो बिद्दू छेतर की तीबरता आई यहाँ पर बिद्दू छेतर ए की जो दिशा है वो प्ल लंबवत तथा प्लेट से दूर की ओर यानि बाहर की ओर दिष्ट होती है इसी तरह से अगर यहाँ पर हम इसको रिणावेसित अगर माल लेते तो यहाँ पर बैदु छेतर की दिशा प्लेट के लंबवत तथा प्लेट की ओर होती है यानि इन्वर्ड होती अंदर की ओर होती किसी भी आकरती के चालक के लिए यह इसपस्ट है कि जो बिद्दु छेत्र की तीबरता है वो चालक के छेत्र फल तथा चालक से वह कितनी दूर पर हम बिद्दु छेत्र ग्याद कर रहे हैं उसके हिसाब से ग्याद किया जाएगा यानि चालक के निकट सभी बिंदू उपर बिद्दु छेत्र की तीबरता यहाँ पर समान होगी तो आवेसित चालक के निकट बिद्दु छेत्र की तीबरता आवेस के प्रिष्ट घनत्व के अनुकरमानुपाती होती है यानि यी समानपाती किसके है आवेस के प्रिष्ट घनत्व के है यानि यहाँ पर यह स्पस्ट है कि यदि चालक का प्रिष्ट सार्प एजिज होगा तो वहाँ पर प्रिष्ट का जो घनत्व है वो अधिक होगा और प्रिष्ट घनत्व अधिक होने से विद्दू छेतर की त तीब्रता है वो कम होगी तो अब यह देख लेते हैं कि जो हमने पीछे का जो अप्लीकेशन से हमने निकाला था कि किसी भी जो हमारे पास एक आवेसित चालक था उसके बाहर विद्दुछेत्र की तीब्रता कितनी होती है और वो वहाँ पर जो प्लेट ली थी वो धन आवेस हैं उसी अप्लीकेशन को यूज करते हैं कि समान प्रिष्ट घनतों की अगर हमारे पास धन और रिन आवेसित सामनतर प्लेटे हों तो उनके बीच और बाहर यानि उनके अंदर और बाहर कितनी बिद्दुछेत्र की तीब्रता होगी यानि प्लेटली एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव और हम यहाँ पर उनको दोनों को पैरलल रखावाया और फिर देखते हैं कि उन दो प्लेटों के अंदर और बाहर कितनी बिद्दुछेत्र की तीब्रता होगी तो जैसे कि आप चेत्र में देख रहे हैं कि यहाँ पर दो बड़ी समतल अचालक प्लेट वन और टू हमने ले ली एक पॉजिटिव ली चार्ज है एक नेगेटिव ली चार्ज है और दोनों को मान लीजिए हमने सामंतर रखके निरवात की बिद्दुछेत्र की तीब्रता अगर हमें ग्याद करनी है तो इ बराबर यहाँ पर क्या होगा? सिग्मा अपॉण टो अपसलन नॉट यह हमें पता है पीछे का फॉर्मॉले की हमने सेम मदद ले ली उसी फॉर्मॉले को हमने यहाँ पर यूज़ कर लिया जहां पर अपसलन नॉट बिदुद सीलता है निर्वात की अब बैदुचेत्र E की दिशा प्लेट के लंबवत प्लेट से दूर यानि अगर हमने धन प्लेट के वजे से लिया अत्वा प्लेट की ओर अगर प्लेट धनाविसित होँगी तो अंदर की ओर तब होगी जब वो नेगेटिबली चार्ज होगी और धनाविशित कब होगी जब वो positively charge होगी तो मान लिजे हमारे दो प्लेटे हैं और प्लेट 1 और प्लेट 2 के बीच एक बिंदू P है तो बिंदू P पर धनाविशित प्लेट के कारण जो बिंदू छेत्र की तीबरता होगी यहां पर एक ही है दोनों आउट वर्ड यहां पर है तो इस केस में बिंदू P पर जो कुल परिणामी बिंदू छेत्र की तीबरता होगी वो E बरावर E1 प्लस E2 होगी दोनों को जोड़ देंगे तो E बरावर सिग्मा अपॉन अपसलन नॉट होगी यहां पर E का मान प्लेटों के बीच बिंदू P की इस्तिती में जो E का मान है वो क्या हो गया सिग्मा अपॉन अपसलन नॉट अब यह दि कोई बिंदू बाहार है मानलिजे P डैस कोई बिंदू है वो बाहार है और तो यहां पर भी हम क्या करेंगे यहां पर भी हम दोनों प्लेटों के कारण E1 और E2 अगर ग्याद करें तो यहां पर जो बिंदू छेतर की जो तीबरता होगी इस बिंदू पर वो सुन्य होगी इसका कारण क्या है कि यहां पर एक जो बिंदू छेतर होगा प्लेट 1 की वज़े से वो आउट वर्ड होगा लेकिन प्लेट 2 की वज़े से वो इन वर्ड होगा अब दोनों क्योंकि equal and opposite हो गए तो यहाँ पर e बरावर e1-e2 हो जाएगा तो यहाँ पर जो बिद्दुचेतर की तीबरता है वो सुन्य हो जाएगी यानि दो बिपरीत आवेशित समतल प्लेटों के बीच के अस्तान पे समान बैद्दुचेतर बिद्द्दमान होता है प्लेटों के बाहर लेकिन बैद्दुचेतर क्या हो जाएगा सुन्य हो जाएगा तो यहाँ पर यह चीधार रखेंगे कि प्लेटों का आकार और उनके बीच की दूरी को अगर हम बहुत सीमित रखें उनका हम मान चेंज ना करें तो उस इस्तिती में जो प्लेटों के अंदर है वहाँ पर बिद्धु छेत्र का मान होगा यह बराबर सिग्मा अपॉन अपसलन लेकिन बाहार क्या होगा सुन्य होगा तो यहाँ पर हम यह ग्याद कर सकते हैं कि किसी भी समान प्रिष्ट गहनतों की पॉजटिव और नेगेटिव दो जो प्लेट हैं उनके बीच बिद्धु छेत्र की तीबरता कितनी होगी तो इन्वर्ड हमारे पास जो अंदर बिंदु आया उस बिंदु पर ई बराबर सिग्मा अपॉन अपसलन नॉट और जो बाहर आया वो सुन्य आया तो यहाँ पर यह क्लियर हुआ कि दो बड़ी विप्रीद आवेशित सम्तल प्लेटों के बीच के अस्तान पर एक समान बैदु छेत्र बिद्धिमान है अब हम ग्याद करेंगे एक समान रूप से आवेशित गोलिय कोस के कारण बिदु छेत्र की तीबरता अब हम यहाँ पर एक आर्थ रिज्या का एक गोलिय कोस ले लेते हैं और मान लीजिये उस पर प्लस क्यू आवेशित समान रूप से बित्रित है तो हम इस कोस के बाहर और सर्फेस पे और सेंटर पे यहाँ पर बिदु छेत्र की तीबरता ग्याद करेंगे तो जैसा कि आप चितर में देख रहे हैं कि हमारे पास माना की एक आवेशित कोस ओ केंदर का गोला है जिसकी तरिज्या स्मॉल आर हमने दिखाई है और यहाँ पर हमने एक कोस दिखाया है तो यहाँ पर हमने एक तरिज्या स्मॉल आर दिखाई है जो बड़े कोस के लिए है बड़े बाहरी कक्षा के लिए हो और हमने अंदर का कोस लिया है अंदर का हिस्सा लिया है उसके लिए हमने capital R से तरजा दिखाई है अब हम यह मान लेते हैं कि मान लीजिये कि आविशित कोस के केंदर O से small r दूरी पर बिंदु P है कोई बिंदु P है जहाँ पर बिद्दु छेतर की तीबरता हमें ग्याद करनी है तो यह हमारा यहाँ पर बाहर की और क्या निकलेगा बिद्दु छेतर की तीबरता निकलेगा यानि यह हम निकाल रहे हैं बिद्दु छेतर की तीबरता एक्स्टरनल पॉइंट पे तो इसके लिए देंसिटी ले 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 और उस चार्ज देंसिटी को सिग्मा माल ले और हम ये मालने की निर्वात में हमने ये सर्फेस को कंसीडर किया है तो गौशियन प्रिस्ट के सभी बिन्दों पर बेद्दू छेतर की इतिवरता समान होगी क्योंकि तृज्जे क्या है वो रिडिली आउ ख्था छेतर रफल डी ए दोनों बाहर के ओर होंगे तो यहां पर जो हमारा जो चेतर रफल डी ए हमने लिया और बैदू छेतर गी लिया तो इनके बीच का कोण हम सुनने कहे देंगे तो यहाँ पर जो phi होगा flux होगा वो d5 बरावर e.da होगा अब क्योंकि दोनों के बीच का कौन सुनने है दोनों सामांतर जो हैं बाहर के वो निकल रहे हैं तो e.da और cos theta अगर हमने यहाँ पर consider कर लिया तो cos 0, cos 0, 1 होता है तो यह e.da होगा तो पूरे गौसिन प्रिस्ट से होकर गुजरने वाला जो flux होगा वो 5 बरावर e integral of d.a होगा अब क्योंकि e यहाँ पर constant है पूरे गोले के लिए तो यहाँ पर जो छेतरफल होगा वो गोले प्रिस्ट का छेतरफल होगा वो 4 pi r square के बरावर होगा इस एरिया के मान को हम यहाँ पर यूज कर ले और हम यह भी जानते हैं गौस पर में से कि जो flux होता है वो q upon epsilon not के बरावर होता है तो इन दोनों फॉर्मूले को यूज करते वे हमारे पास यहाँ पर e का मान जो हो गया वो कितना हो गया 1 upon 4 pi epsilon not q बटे r square यह r हमने जो small r है वो उसके लिए consider किया है small r यहाँ पर बड़ा है capital r से तो यहाँ पर यह आपका इस पस्ट है एक समान आरविसित गोलियक कोस के लिए बाहे बिंदूओं पर जो हमारा e होगा वो कितना होगा 1 upon 4 pi epsilon not q बटे r square ठीक अब हम यहाँ पर q का मान अगर हम रखना चाते हैं surface density के form में आविस गोलतों के form में तो हमारे पास क्या हो जाएगा सीधा सीधा q बड़ाबर sigma a होता है यह इस sigma बड़ाबर होता है q बटे a यह हम यहाँ पर कह सकते है q का मान क्या होगा sigma into a a हमारे पास कितना है 4 pi r square तो q बड़ाबर हो गया 4 pi r square sigma ठीक है तो जो प्रिस्ट है प्रिस्ट पर हम देखना चाहते हैं कि किसी गोलिय कोस पर जो प्रिस्टिय अगनतों sigma लिया उसके कारण हमारे पास यहाँ पर जो q है उसका मान कितना है तो अब क्योंकि यहाँ पर जो small r है और हम जो ले रहे हैं q को वो capital r distance पर ले रहे हैं यहाँ प्रिस्ट के जो हमारे पास गोला है उस गोले के बाहे बिंदों के लिए हम यह consider कर रहे हैं कि जो capital r की तरज़ा है वहाँ पर आवेश समान रूप से बितृत है तो यहाँ पर अब जो q निकलेगा वो निकलेगा किस के लिए capital r की सतह पर तो q बराबर 4 pi r square sigma ठीक हो गया अब इस q का मान हमने जो e का मान निकाला था उसमें रखेंगे तो e बराबर हो गया sigma upon epsilon not capital r square upon small r square ठीक है तो यह formula और हमने जो यहाँ पर value sigma की रख दी है उससे हमारे पास लगबग same relation आ रहा है तो हम यहाँ पर यह कह सकते है जो बिदू छेतर की ती बृता है वो capital r के square के समान पाती है और small r के यहाँ पर क्या है बिद करवान पाती है यहनि इस first है कि जो small r है अगर वो बढ़ता चला जाएगा radial point जो radial त्रिजा है वो बढ़ती चली जाएगी तो e का मान लगातार घरता चला जाएगा तो गोलिये प्रिस्ट पर जब r बराबर r यानि दोनों त्रिजा है जब बराबर हो जाएगी तो उस समय जो e का मान है वो जैसे एक conducting seat के लिए आया था वैसी आ जाएगा क्योंकि हम r बराबर r रखेंगे तो r जो है यहाँ पर क्या हो जाएगा यहाँ पर दोनों cancel out हो जाएगे ठीक है तो वहाँ पर जो e का value आ जाएगा वो sigma upon epsilon not जैसा ही आ जाएगा यानि वो e की मान हो जाएगे अब अंदर की ओर अगर gap करना है आंतरिक बिंदू पर तो आंतरिक बिंदू पर यह सीधा है हमने पहले भी पढ़ा है कि गोलिय कोस के भीतर मानने जे कोई point है उस पर जो है आवे समान रूप से बितृत है तो जैसे जैसे हम अंदर की ओर आएगे तो Gaussian प्रिस्ट से होकर जो भी विद्दूत फलक्स होगा उसका मान सुन्ने होगा क्योंकि यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका जो प्रिस्ट है प्रिस्ट का जो छेतर फल है वो वहाँ पर होगा ही नहीं तो जब Gaussian प्रिस्ट का छेतर फल वहाँ पर है यह नहीं तो वहाँ पर फलक्स का मान सुन्ने होगा अंदर है ना तो आवे सित गोलिय कोस के भीतर बैदू छेतर की तीवरता हमेशा सुनने होगी एक समान आविशित गोलिय कोस के कारण जो बैदुचेतर की तीब्रता है वो अंदर की ओर यानि लगवख सेंटर में जब हम आ जाएंगे तो वहाँ पर उसका मान सुनने हो जाएगा तो यहाँ पर भी हमें यह पता चला की कोस पर और बाहे बिंदु पर यानि गोलिय कोस के बाहे बिंदु पर और सर्फेस पर ही बिदुचेतर की तीब्रता होगी तो यहाँ पर हमें यह क्लियर हो गया की बिदुचेतर की तीब्रता गोले के सेंटर पर क्योंकि वहाँ समॉल आर सुनने हो गया और capital R और small R बराबर हो गए तो center पर वहाँ पर सुनने हो गया और बाहर की और प्रिस्ट पर ये अधित्तम होगा जो विद्करम बर्क के नेमानुसार लगातार घड़ता चला जाएगा यानि E inversely proportional to 1 upon R square